नमस्कार, मैं प्रियरंजन और आज की इस एपिसोड में डिस्कस करेंगे IREDA स्टॉक के बारे में। और जैसा कि आपको पता ही होगा कि IREDA जो है 24,000 रुपीज, कितना 24,000 रुपीज जो है वो बोरो कर रहा है। क्या कर रहा है? फंड रेज कर रहा है, कर्ज ले रहा है। तो उसके क्या इंपैक्ट आगे के और आगे के टेक्निकल ट्रेंड को समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करेंगे। अभी भी ये 42% के करेक्शन के बाद भी ईयरली जो लोअर प्राइस है वहां से ये ट्रेंड देखेंगे तो 126% का है, नहीं तो टेक्निकली ये मोर देन 300% के रिटर्न दिख रहे थे। और जैसा कि आपको पता ही होगा, कंपनी ने 24,000 करोड़ के फंड रेज, 24,200 करोड़ के फंड रेज करे हैं। और यहां देखेंगे इसके कारण तेजी भी दिखा था। The multibagger scrip has 335% from initial public offer 32 से। और <clears throat> इस समय देखेंगे तो इसके फंड रेज का अलग अलग जो थ्रू होगा, यहाँ देखेंगे तो कंपनी बॉन्ड्स के थ्रू, कहाँ से taxable bond, green taxable bond, subordinate tier 2, perpetual debt, green masala bond, उसके बाद term loan, bank FD, domestic funds, international market, external commercial borrowing, सभी को मिला करके। लेकिन यहाँ समझे कि पूरा ही डेट के थ्रू यानी फिक्स इंटरेस्ट रेट पे कंपनी फंड रेज करेगी। इसके अलावा देखेंगे टेक्निकल सेटअप पे क्या कहा जा रहा है, support on the counter could be 130 और 130 एज अ सपोर्ट काम करेगा, 145 रेजिस्टेंस काम करेगा और इसके ऊपर 155 तक के मैक्सिमम अप ट्रेंड एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं। एक्सपेक्ट ट्रेडिंग रेंज जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है 120 to 160 for the next 1 month. ये कौन एक्सपेक्ट कर रहा है? आनंद राठी शेयर ब्रोकर का जो एनालिस्ट है, सीनियर एनालिस्ट जिगर एस पटेल, इसका मानना है। अब मैं थोड़ा आपको आगे लेकर के जाऊं, यहाँ टेक्निकल ट्रेंड तो आपको वीक दिख ही रहा है, टेक्निकल तो वीक दिख ही रहा है, यहाँ देखेंगे पास्ट 1 मंथ में। लेकिन ये जो आपको एक बड़ा रिवर्सल दिखा, ये क्यों दिखा? ये दिखा फंड रेज के न्यूज से, ये तेजी दिखी। अब एक बार चार्ट को देखेंगे, अगर इसके चार्ट को देखें तो जो हाई रहा था यहां से कितना परसेंट गिरा? 42%। कितना परसेंट? लगभग जो डाउन ट्रेंड दिखे वो दिखे 42%। और इस 42% के डाउन ट्रेंड के बाद यहां देखेंगे तो 42% के डाउन ट्रेंड के बाद ये डाउन ट्रेंड रहा। किसी भी स्टॉक में 42% का डाउन ट्रेंड एक आइडियल बाइंग माना जाता है। किसके लिए? जो मीडियम टू लॉन्ग टर्म के ट्रेडर होते हैं उनके लिए। ये अर्लियर रेजिस्टेंस था, ये यहाँ सपोर्ट बन रहा है, लेकिन ट्रेंड लाइन तो अभी भी वीक है। मिनिमम 160 को जब तक ब्रेकआउट नहीं करे तब तक बड़ा टारगेट नहीं एक्सपेक्ट करेंगे। इसीलिए 154 to 160 will be a major resistance और 122 से 130 will be a major support. यही कौन कह रहा था? आनंद राठी का जो ब्रोकर था, पटेल जी था, लेकिन वो इस चीज को मतलब इन डेप्थ नहीं बता रहा था, मैंने आपको इन डेप्थ बताया। एक बार ये लेवल ब्रेकआउट करे फिर हम 222, 400, 500 जैसे लेवल लेंगे। जब तक वीकली ये ब्रेकआउट नहीं करे बिल्कुल क्वेश्चन बढ़ते हैं। ऐसा नहीं कि आरएसआई ओवरसोल्ड के आसपास जा रहा है तो सर एक बड़ा ब्रेकआउट, कुछ भी नहीं। Let's break the zone of around 160, उसके बाद ही फ्रेश ट्रेंड को लेंगे। Thank you for watching this video.